नमस्कार विद्यार्तियों, इस्टडी 29 एकेडिमी के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है, आजम कक्षा 627 की गनीत की कारी पुस्तिका का कारी पत्रक 49 सल करें, तो इस कारी पत्रक को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर तक देखें और अपना कोई और त्री वी में आकरतियां, जिन में फलक, सिर्स, और किनारे होते हैं, इन आकरतियों के बारे में समझ विक्सित करें, पहला परसन है, नीचे दीगी आकरतियों में से त्री भूज, आयत, वर्ग, वेवरित को पैचान कर उनकी संक्यां लिखे हैं, तो यहाँ आपर हमें इस प्रकार के जो आकरतियां, यह सारी आयत की आकरतियां, इनकी संक्या हो जाएगी, 16, उसी प्रकार अगली आकरतियां, वर्ग, तो यह ऐसी आकरतियां, यह सारी वर्ग कहलाती हैं, और इनकी संक्या होएं, 21, और वृत हैं, एक, दो, तीनो, चार, चार वृत हैं, वैसे माचिस की डिबी में कितने तल सतय होती है तो माचिस की डिबी में 6 सतय या 6 फलक होती है उसी प्रकार खह में यह तल लिख सकते हो यह शतय लिख सकते हो माचिस की डिबी की सतय आयत की तरह दिखती है या वर्ग की तरह है यह आकरती है वो आयत की तरह दिखती है गर में एसी चार वस्तो के नाम लिके जिनके सतय आयत की आकरती जैसी होती है तो आयत की जैसी आकरती वाली वस्तों में एक हो जाई गया आपके किताब उसके बाद टेबल का सिर्स, टेबल का जो सिर्स होते हैं वो भी आयताकार होते हैं, मूबाइल, मूबाइल की सते भी आयताकार होती हैं, इसके लगा दर्वाजा, दर्वाजे की आकरती भी आयताकार होती हैं, प्रसंसें के तिन, रिक्तिस्तानों की पूर्ति कीजिए, कव में हैं, छे सम समान आकार की सत्याओं से मिलकर बने बंद। डिबे को समान आकार की सत्याओं तो गण को लाएगा। यहां पर खया जाया जाएगा। खया में इंट की सत्याओं आयत जैसी होती है। इंट की सबी जो सते होती वो आयत की जैसी होगी गह में हो जाएगा एक गनाब में छे आयत होते हैं छे सते होती है छे फलक मान सकते हो गह में गन में आमने सामने की सते शमान होती है प्रसंद सिंग का चार बिना डखन का चोक का डिबा पांच सतों से मिलकर बना है इसे खोलने पर इसके सतय किस प्रकार दिखेगी चित्र बना कर दिखाई है तो इसकी जो सतय बनेगी वो इस प्रकार की हो जाएगी तो यह जो आकरतिया बन रही है आप इसकेल और पेंसिल की सायता से बनाओगे तो इनकी माप बराबर बनाने क्योंकि चोक का डिबा घना करतीगा होता है तो सारी सतें शमान हो जाएगी इस प्रकार इस वीडियो में हमने काईजे पत्रक 49 को हल किया अगले वीडियो में हम अगला काईजे पत्रक हल करेंगे वीड वीडियो को पुरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धिन्य निवाद